Hey guys, welcome to AVVS classes powered by Sharma ji education. तो क्लास 12th physics की जो ये सीरीज चल रही है, सीरीज में आपको पता है कि हमने पूरी इलेक्ट्रोस्टैटिक कवर कर ली है और अभी जो हमारा टाइम है वो है practice questions लगाने का। तो electric field एंड चार्ज का जो पूरा एक चैप्टर है, चैप्टर नंबर वन जिसको हम कहेंगे, यूनिट वन इलेक्ट्रोस्टैटिक का जो चैप्टर नंबर वन है वो है इलेक्ट्रिक चार्ज एंड फील्ड। तो इस इलेक्ट्रिक चार्ज एंड फील्ड के कुछ questions जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं आपके entrance exam के लिए या फिर board के लिए, वो हम यहाँ पे कवर करने वाले हैं। तो स्टार्ट करेंगे questions को लेकर, लेकिन आ, सबसे पहले आपसे मैं ये कहूँगा कि आ, आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर लीजिएगा, ठीक है, ताकि आपको वीडियोस ऐसे ही मिलते रहें। बाकी आपका अगर मन करे तो सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और ज़्यादा मन करे तो शेयर भी कर सकते हैं, ठीक है। तो AVVS classes practice questions करने हैं हमें electric field and electric charge and field के। तो स्टार्ट करते हैं फटाफट से बिना किसी देरी के। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह है, कह रहे हैं कि a charged oil drop is suspended in a uniform field of three into ten to the power four four volt per metre so that it neither fall nor rises, the charge on the drop will be. तो इस चार्ज ड्रॉप पर जो चार्ज होगा वो कितना होगा ये हमें बताना है। देखो इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो एक ऑयल ड्रॉप है जो कि किसी एक यूनिफॉर्म electric field में रखी हुई है। उस electric field की वैल्यू आपको गिवन है three into ten to the power four volt per metre is the unit of electric field, ठीक है। तो अगर आपके सामने यहाँ पे लिखा भी नहीं होता कि electric field है तब भी आप यही समझ जाते वोल्ट पर मीटर अगर है यहाँ कहीं पे भी तो वो क्या होगा, electric field ही होगा, या फिर न्यूटन पर कूलम लिखा होगा तब भी वो क्या होगा, electric field होगा। सो, ना तो वो नीचे की ओर गिर रही है ना ही वो ऊपर की ओर बढ़ रही है। तो हमें बताना है कि चार्ज जो होगा electric field पर, इस ड्रॉप पर वो कितना होगा ये बताना है। तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को समझने के लिए आपको क्या करना है, कॉन्सेप्ट का यूज करना है। देखो ना तो वो नीचे गिर रही है ना ही वो बढ़ रही है, ऊपर की ओर जा रही है। इसका मतलब यह है कि उस पर जितना ग्रेविटेशनल फोर्स लग रहा है उतना ही इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स भी लग रहा है। ग्रेविटेशनल फोर्स नीचे की ओर लगेगा और इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स जो है वो ऊपर की ओर लगेगा। तो दोनों क्या हो रहे हैं, इक्विलिब्रियम में है, यानी कि बैलेंस कर रहे हैं एक दूसरे को। इसका मतलब अगर हम इसको सॉल्व करेंगे तो इसको ध्यान से समझना। देखिए इसका सॉल्यूशन देखते हैं। सबसे पहले हमें क्या है कि यहाँ पे इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स कितना होता है, F E is equal to होता है Q E, right. Electrostatic force कितना होता है, F E is equal to Q E. अब ये ग्रेविटेशनल फोर्स की बात करें तो वो होता है, ये होता है कितना, एम इंटू जी। तो हम क्या करें, इसको इक्वल रख दें क्योंकि इक्विलिब्रियम में है, यानी कि दोनों ही एक दूसरे के बराबर होंगे। तो ये ड्रॉप थी जिस पर नीचे की ओर जो फोर्स लग रहा था वो लग रहा था एम जी और इस पर ऊपर की ओर फोर्स लग रहा है एफ ई, यानी कि क्यू ई, राइट। दोनों को हम इक्वल रख देते हैं तो ये हो जाएगा M G is equal to Q E. हमें निकालना क्या है, क्यू, तो क्यू इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, एम जी अपॉन ई। कुछ वैल्यूज आपको गिवन है, शायद अगर क्वेश्चन को आप ध्यान से देखें तो आपको गिवन है, क्या क्या गिवन है, electric field गिवन है और साथ ही साथ जो गिवन है आपको वो क्या है, यहाँ पे मास, ठीक है, नाइन यहाँ पे हम यूज कर सकते हैं कितना दिया है चार्ज का मास 9.9 point nine into ten to power minus fifteen K G और साथ ही साथ जी की वैल्यू जो कि कांस्टेंट यहाँ पे ten metre per second square given है। तो हम यहाँ पे अप्लाई कर देते हैं वैल्यू, तो ये हो जाएगा Q is equal to 9.9 point nine into ten to the power minus fifteen multiply by ten divided by E की वैल्यू कितनी गिवन है, ये है three into ten to the power four. तो हम जब इसको कैलकुलेट करेंगे तो इसका आंसर आना चाहिए 3.3 point three into ten to the power minus eighteen coulomb. तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा? पहला वाला ऑप्शन जो है वो इसमें करेक्ट है, ठीक है। 3.3 point three into ten to the power minus eighteen coulomb is the right answer. तो आपको अगर ये क्वेश्चन समझ में आ गया तो इस टाइप के जितने भी क्वेश्चन हैं वो आप इजीली सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है, कोई प्रॉब्लम आने वाली नहीं है, ठीक है। तो अगर ये क्लियर क्लियर हो गया है तो ठीक है, नहीं आया है तो फिर आप कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा कौन से स्टेप में आपको प्रॉब्लम आ रही है। वैसे बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, जब भी ऐसा बैलेंसिंग वाला क्वेश्चन होगा, ना तो नीचे की ओर गिर रहा है, ना ऊपर की ओर जा रहा है, ना लेफ्ट जा रहा है, ना राइट जा रहा है, तो आप यही कॉन्सेप्ट यूज करेंगे कि उसमें क्या है, बैलेंसिंग केस अप्लाई करना है, जितना ग्रेविटेशनल फोर्स होगा उतना ही इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स होगा, दोनों को इक्वल रख देना है एंड देन फाइंड कर लेनी है value. Okay, now next question पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है आपकी स्क्रीन पर, ये कह रहा है कि two spherical conductor B and C having equal radii and carrying equal charges in them repel each other. ठीक है, इक्वल चार्ज है और इक्वल रेडियाई के दो स्फेरिकल कंडक्टर हैं और एक दूसरे को रिपेल कर रहे हैं with force F when kept apart at some distance, जब उनको कुछ दूरी पर रखा जाता है तब। एक तीसरा spherical conductor having same radius as that of B, एक तीसरा हमने स्फेरिकल कंडक्टर लिया जिसकी रेडियस जो है जितनी बी की है उतनी ही है बट अनचार्ज्ड है, ठीक है, इस पर कोई चार्ज नहीं है, brought in contact with B और इसको बी के साथ में कॉन्टेक्ट में लाया जाता है, then brought in contact with C और फिर इसको सी के साथ में कॉन्टेक्ट में लाया जाता है। पहले बी के साथ में कॉन्टेक्ट में लेके आते हैं और फिर सी के साथ में कॉन्टेक्ट में लाते हैं, and finally removed away from both, और फिर क्या कर दिया जाता है, अंत में दोनों से ही इसको रिमूव कर दिया जाता है। तो हमें बताना है कि new force of repulsion between B and C, अब जो न्यू फोर्स ऑफ रिपल्सन है बी और सी के बीच में वो कितना होगा ये बताना है, ठीक है। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस टाइप का क्वेश्चन आपको कहीं पे भी देखने को मिल सकता है, चाहे वो entrance exam हो, board एग्जाम में इस टाइप का क्वेश्चन बहुत ही कम आएगा, लेकिन फिर भी आपको इसका कॉन्सेप्ट समझ में आना चाहिए कि किस तरीके से हम इस टाइप के क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो देखिए सबसे पहला हमें करना क्या है, एक हमने आ, दो स्फेरिकल कंडक्टर हैं जो कि जिनके बीच में जो रिपल्सन फोर्स लग रहा है, यानी कि रिपल्सन फोर्स से मतलब यह है कि दोनों पे सेम चार्ज है, सेम चार्ज है और सेम इनका जो है मैग्नीट्यूड है, तो इस पर जो चार्ज लग रहा है प्लस क्यू है, दूसरे पर भी कितना होगा, प्लस क्यू होगा। तो अगर हम यहाँ पे निकालें, इसको हम सॉल्व कर लेते हैं, न्यू स्लाइड ले लेता हूं मैं यहाँ पे, ठीक है।
तो ये समझिएगा, सबसे पहले यहाँ पे अगर हम ए और बी को आपस में कनेक्ट करते हैं, सो यहाँ पे लिख देते हैं on connecting A and B, ठीक है, तो दोनों को अगर हम कनेक्ट करेंगे तो both spheres will have charge, दोनों पर चार्ज कितना होगा, चार्ज जो होता है वो क्या होता है, कंजर्व होता है, हमें पता है conservation, law of conservation of charge आपने पढ़ा होगा। तो दोनों को अगर हम कॉन्टेक्ट में लेके आएँगे तो क्या हो जाएगा, दोनों पे चार्ज बराबर बराबर बढ़ जाएगा। तो अब जो चार्ज होगा वो कितना होगा दोनों पर, क्यू बाई टू ईच, ठीक है, प्रत्येक पर चार्ज इतना होगा। Now on touching spherical charge A with C, C क्या है यहाँ पे, अनचार्ज है, मतलब इस पर कोई भी चार्ज नहीं है। तो जब हम इसको कांटेक्ट में लेके आएँगे ए के, ए के साथ में, then total charge on each will be कितना हो जाएगा, one by two Q by two plus Q, right, is equal to कितना हो जाएगा, थ्री क्यू अपॉन फोर। तो ये अगर हम निकालेंगे दोनों के बीच का फोर्स तो ये हो जाएगा F one upon F two is equal to K Q into Q upon D square upon K Q by two into three Q by four, और इनके बीच की डिस्टेंस कितनी है, सेम वही है। तो डी स्क्वायर से डी स्क्वायर कैंसिल हो गया, के से के कैंसिल हो गया, क्यू से ये कैंसिल कर दो, ये वाले क्यू से ये वाला क्यू कैंसिल कर दो, तो जो बचा हुआ है उसको हम ऊपर ले जाते हैं, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका एट बाई थ्री। तो F one is upon F two is equal to कितना हो गया, एट बाई थ्री हो गया। तो यहाँ से हमें एफ टू निकालना है, तो एफ टू जो निकल के आएगा वो निकल के आएगा यहाँ पे, अ, three by eight F one. इसका मतलब जो है वो थ्री बाई एट टाइम्स हो जाएगा पहले वाले फोर्स का। तो यहाँ पे कौन सा वाला ऑप्शन करेक्ट है आपके हिसाब से, तो ऑप्शन नंबर जो फोर है वो यहाँ पे करेक्ट होगा। Is it clear? मुझे लगता है कि इसमें कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आई होगी। आपको कॉन्सेप्ट ये समझना है कि जब चार्ज को टच कराया जाता है तो चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन जो होता है वो एक जैसा हो जाता है। जैसे मान लो इस पर फाइव माइक्रोकुलम का चार्ज है, इस पर टू माइक्रोकुलम का चार्ज है, ये हमारे पास दो चार्जेस हैं, इस पर फाइव माइक्रोकुलम का चार्ज है और इस पर टू माइक्रोकुलम का चार्ज है। दोनों को कॉन्टेक्ट में लेके आए तो चार्ज का जो, अ, अब डिवाइडेशन होगा वो कैसे होगा, टोटल चार्ज कितना था, सेवन था, तो सेवन बाई टू यानी कि सेवन बाई टू माइक्रोकुलम। तो अब इस पर कितना हो गया, सेवन बाई टू माइक्रोकुलम इस पर हो गया और सेवन बाई टू माइक्रोकुलम इस पर हो गया, ठीक है। इस वाले स्फीयर पर भी इतना हो गया और इस वाले स्फीयर पर भी इतना हो गया। तो जब कांटेक्ट में लेके आएँगे तो चार्ज जो हो जाएगा वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट याद रखना।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, ये क्वेश्चन है, कह रहा है कि two identical conducting sphere A and B carry equal charge, they are separated by a distance much larger than their diameter and the force between them is F. A third identical conducting sphere C is uncharged. Sphere C is first touched to A, then to B and then removed. As the result, the force between A and B will be. तो फोर्स जो होगा ए और बी के बीच का वो कितना होगा ये हमें बताना है। तो सेम जैसे अभी हमने सॉल्व किया था वैसे ही ये वाला क्वेश्चन भी क्या होगा, सॉल्व होगा। जैसे अभी हमने किया था सेम वैसा ही क्वेश्चन है, इसको भी हमें वैसे ही सॉल्व करना है। तो उसका, इसका आंसर कितना आएगा, three by eight into F, ठीक है, सॉल्व कर लेंगे इसको। Next, two copper balls each weighing 10 gram are kept in air 10 centimeter apart. If one electron from every 10 to the power 6 atoms is transferred from one ball to another ball, the Coulomb force between them, तो इनके बीच का जो कूलम्ब फोर्स होगा वो कितना होगा ये हमें बताना है, ठीक है। कूलम्ब फोर्स निकालने के लिए आपको क्या करना है, देखो product of charges and then distance between the charges, ये हमें पता होना चाहिए, तो हम कूलम्ब फोर्स निकाल सकते हैं। या फिर electric field गिवन होगा उसके साथ में हम क्या निकाल सकते हैं, अगर चार्ज गिवन है electric field गिवन है तो हम निकाल सकते हैं कूलम्ब फोर्स। तो कुछ कॉन्सेप्ट अगर आपको पता है तो आप इजीली सॉल्व कर सकते हैं, कोई आपको प्रॉब्लम आने वाली नहीं है। तो देखते हैं यहाँ पे करना क्या है। सबसे पहले यहाँ पे हमें क्या गिवन है, एक कॉपर बॉल गिवन है, ठीक है। तो इस कॉपर बॉल को लेके चलते हैं। तो हम जब इसका सॉल्यूशन लेंगे तो सॉल्यूशन में सबसे पहली चीज आपको ये ध्यान रखनी है कि कॉपर बॉल जो है उसका वेट कितना गिवन है, 10 ग्राम का वेट गिवन है। नंबर ऑफ एटम्स अगर हमें इसमें कैलकुलेट करने हैं तो हम कैसे करेंगे, तो number of atoms in 10 gram of copper ball, ठीक है, इज इक्वल टू, तो हमें पता है कि आवोगाड्रो नंबर कितना होता है, 6.02 into ten to the power 23, ये आवोगाड्रो नंबर होता है, एन की वैल्यू होती है, ये आपको पता है। तो एक ग्राम में जो होता है, एक ग्राम एटम में इतने नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स होते हैं, तो इसकी हम मल्टीप्लाई करवाएँगे किससे, 10 से, क्योंकि 10 ग्राम है, और डिवाइड कर देंगे क्योंकि कॉपर का एटॉमिक नंबर कितना होता है, एटॉमिक वेट कितना होता है, वो होता है 63.5। तो 63.5 से हम क्या कर देंगे, इसको डिवाइड कर देंगे। एटॉमिक मॉलिक्यूलर वेट जो होता है कॉपर का वो कितना होता है, 63.5 होता है। तो इससे हम क्या कर देंगे, इसको डिवाइड कर देंगे, तो हमें क्या मिलेगा, therefore the total number of the total number of electrons transferred on the ball कितने होंगे, तो हो जाएगा six point zero two into ten to the power twenty three multiply by ten divided by sixty three point five and कितने हैं electron, ten to the power six. If one electron from every ten to the power six atoms is transferred, तो हम क्या कर देंगे, टेन टू दी पावर सिक्स से इसको डिवाइड कर देंगे, तो ये हमें कितना मिल जाएगा, तो इसको सॉल्व करने पर मिल जाएगा टेन टू दी पावर सेवनटीन, ठीक है। इसको आप सॉल्व करके देख लेना, तो ये आएगा ten to the power seventeen approximately. Now अब क्या करना है हमें, इसको थोड़ा सा और कैलकुलेट करना है, हमें यहाँ पे फोर्स निकालना है। सबसे पहले क्या करेंगे, अब फोर्स निकालेंगे, क्योंकि यहाँ पे हमें पता है कि टेन टू दी पावर जो सिक्सटीन एटम्स हैं या सिक्सटीन इलेक्ट्रॉन्स हैं, यहाँ लिख देंगे सिंस द चार्ज, क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन पर चार्ज कितना होता है one point six into ten to the power minus nineteen coulomb, और हमारे पास इलेक्ट्रॉन कितने हैं, ten to the power seventeen electron है। यहाँ पे लिख देंगे the charge on ten to the power seventeen electrons is कितना होगा, ten to the power seventeen multiply by one point six into ten to the power minus nineteen coulomb, ठीक है, इतना चार्ज हो जाएगा। सो फोर्स बिटवीन बॉल्स कितना हो जाएगा, one upon four pi epsilon naught and, uh, Q one Q two upon R square. ये फॉर्मूला तो आपको बहुत ही अच्छे से याद हो गया होगा, ठीक है। अब यहाँ पे one upon four pi epsilon naught की वैल्यू क्या होती है, nine into ten to the power nine, and Q one Q two, Q one कितना हो गया, ten to the power seventeen into one point six into ten to the power minus nineteen, और इसका हम क्या कर देंगे, होल स्क्वायर कर देंगे, क्योंकि दोनों पे जो चार्ज है वो क्या है, सेम है, ठीक है, दोनों कॉपर बॉल है तो चार्ज क्या होगा, दोनों पर ही सेम होगा। अब यहां से हम क्या कर देंगे, डिस्टेंस दोनों के बीच की जो कि हमें गिवन है क्वेश्चन में, अगर हम देखेंगे तो डिस्टेंस दोनों के बीच की गिवन है कितनी है, टेन सेंटीमीटर अपार्ट लिखा हुआ है, दस सेंटीमीटर की दूरी पर रखे हुए इसको मीटर में चेंज करना है तो हो जाएगा जीरो पॉइंट वन मीटर, ठीक है, तो इसका स्क्वायर। अब हमें क्या करना है, इसको कैलकुलेट करके और हमें इसका आंसर बताना है। तो ओवरऑल मैं जब इसको सॉल्व करूंगा तो ये आ जाएगा अप्रोक्सीमेट two point eight into ten to the power eight newton. आप इसको सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा, तो अप्रोक्सीमेट जो आंसर आएगा वो कितना आएगा, into ten to the power eight, तो दिस वन इज करेक्ट, ठीक है। टू पॉइंट एट आ रहा है तो दिस इज अप्रोक्सीमेट आंसर, तो two into ten to the power eight newton is the right answer. Okay, note कर लीजिएगा इसको। और ये क्वेश्चन काफ़ी, इस टाइप के क्वेश्चंस आपसे काफ़ी पूछे जाते हैं, entrance exam में हो या फिर आपका board exams में भी इस लेवल के questions आते हैं, तो इसको आप नोट कर लीजिएगा क्वेश्चन को, और इस टाइप के questions और भी लगाने की कोशिश करिएगा, ठीक है। नाउ क्वेश्चन नंबर फाइव आप, आपकी स्क्रीन पर ये है, ठीक है।
लग रहा है ना केबीसी खेल रहे हैं हम। चलो तो क्वेश्चन नंबर फाइव ये है, कह रहे कि if a charge Q is placed at the centre of the line joining two equal charges Q such that the system is in equilibrium, then the value of Q. तो सिस्टम जो है वो पूरा का पूरा इक्विलिब्रियम में ध्यान रखेंगे। सिस्टम इक्विलिब्रियम में इसका मतलब हर एक चार्ज पर जो फोर्स अप्लाई हो रहा है वो equal force apply, equal and opposite force apply हो रहा है, जिसकी वजह से पूरा का पूरा सिस्टम इक्विलिब्रियम में, कोई चार्ज कहीं पे नहीं हिलेगा। ठीक है, तो इसको समझते हैं। ये सपोज एक पॉइंट है ए जिस पर रखा हुआ है क्यू चार्ज, दूसरा यहाँ पे पॉइंट है बी जिस पर रखा हुआ है क्यू चार्ज, और इसके बीच में एक चार्ज आ गया स्मॉल क्यू। ये पॉइंट हम ले लेते हैं सी। तो यहाँ से टोटल डिस्टेंस मैं ले लेता हूँ, ये है डी, और ये जो हो जाएगी डिस्टेंस डी बाई टू हो जाएगी, है ना, ये तो अंडरस्टूड है। अब इसको समझते हैं कैसे होगा ये। तो सिस्टम अगर इक्विलिब्रियम में है तो इसका मतलब ए और बी के बीच में जो फोर्स लगेगा ये कैसा फोर्स होगा, रिपल्सिव फोर्स होगा, यानी कि एक दूसरे को ये दूस, एक दूसरे से दूर फेंकेंगे। ठीक है, रिपल्सिव फोर्स होगा क्योंकि लाइक चार्जेस हैं तो एक दूसरे को दूस, ए, क्या करेंगे, प्रतिकर्षित करेंगे, रिपेल करेंगे। अब ये जो फोर्स है इसको कौन बैलेंस कर रहा होगा, तो इसको फोर्स बैलेंस कर रहा होगा ये वाला। ठीक है, तो सी जो फोर्स अप्लाई कर रहा होगा ए पर, ए ने अप्लाई किया बी पर, उतना ही फोर्स सी अप्लाई कर रहा, बी भी अप्लाई कर रहे कर रहा होगा ए पर। तो सी जो है इस पर एक फोर्स अप्लाई कर रहा होगा इधर की तरफ, ऐसे ही ये सी इधर की तरफ एक फोर्स अप्लाई कर रहा होगा। तो ये सब एक दूसरे को क्या कर रहे हैं, अपनी तरफ खींच रहे हैं, मतलब एक दूसरे से धकेल रहे हैं, खींच कोई नहीं रहा है, सब एक दूसरे को धक्का मार रहे हैं, एक दूसरे से दूर फेंक रहे हैं। ठीक है, तो इस तरीके से पूरा का पूरा सिस्टम क्या है, इक्विलिब्रियम में है। अब ध्यान रखना, हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, तो force due to A on B, ठीक है, force due to A on B plus force due to A on C, इसका जो सम होगा वो क्या होगा, जीरो के इक्वल होगा, तभी तो इक्विलिब्रियम में है। तो अब हम क्या करेंगे, फोर्स की जो वैल्यू होती है, फॉर्मूला होता है, वो होता है one upon four pi epsilon naught. A और बी के बीच में जो फोर्स लग रहा है वो बताओ कितना है, ए और बी के बीच में फोर्स लगेगा Q into Q upon distance कितनी है डी, तो डी स्क्वायर हो गया, प्लस सी और ए के बीच में जो फोर्स लग रहा है वो कितना है, one upon four pi epsilon naught Q small Q upon D by two whole square is equal to zero, right. अब यहां से क्या करना है, जो कॉमन आ रहा है उसको कॉमन ले लो, तो one upon four pi epsilon naught and Q और डी स्क्वायर, ये पूरा कॉमन आ रहा है, और अंदर जो बचेगा वो मैं लिख देता हूं, तो यहां बचेगा क्यू प्लस, और यहाँ पे जो होगा वो टू का स्क्वायर कितना होता है, फोर होता है, ठीक है, तो फोर ऊपर चला जाएगा एंड फोर के साथ में क्या जाएगा, small Q is equal to zero. तो ये वाला पूरा टर्म जो है वो इसमें राइट हैंड साइड लेके जाएंगे, जीरो हो जाएगा, तो अपने पास बचेगा केवल Q plus four Q is equal to zero, और यहाँ से हमें स्मॉल क्यू की वैल्यू निकालनी है तो हो जाएगा Q is equal to minus Q by four.
तो माइनस क्यू बाई फोर इसकी वैल्यू आ रही है, यानी कि कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, फोर्थ वाला ऑप्शन जो है वो एकदम सही है, ठीक है, फोर्थ वाला ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है। तो उम्मीद है कि ये वाला समझ में आ गया होगा, बहुत ही ईजी क्वेश्चन था। आपको अगर इक्विलिब्रियम कहीं पे भी दिख जाए आप यही करेंगे कि, आ, जो फोर्सेज है उनका सम कितना ले लेंगे, नेट फोर्स जो ले लेंगे वो जीरो के इक्वल ले लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर ये, इस क्वेश्चन को ध्यान से देखेंगे, थोड़ा सा आ, आपका वेक्टर से रिलेटेड क्वेश्चन भी है, तो ये क्वेश्चन आपको अगर समझ में आ गया तो इस टाइप के जितने भी क्वेश्चन, मैं हर एक टाइप का एक क्वेश्चन करा रहा हूँ आपको, ताकि आपको सारे ही questions अगर मिल जाए कहीं पे भी, आ, किसी भी टाइप का क्वेश्चन मिल जाए तो आप उसको आसानी से सॉल्व कर पाए। क्वेश्चन ये है, कह रहा है कि three charges minus Q one plus Q two and minus Q three are placed as shown in the figure. The x component of the force on Q one minus Q one is proportional to, तो एक्स कंपोनेंट जो होगा फोर्स का जो कि माइनस क्यू वन पर अप्लाई हो रहा है वो किसके प्रोपोर्शनल होगा ये हमें बताना है, ठीक है। क्वेश्चन क्लियर हो गया। अब इस क्वेश्चन को समझते हैं कि कैसे हम सॉल्व करेंगे, ठीक। तो देखिए सबसे पहले क्वेश्चन को अगर आपने समझ लिया हो तो हम इसको सॉल्व करने का तरीका भी ढूंढ लेंगे, लेकिन क्वेश्चन अगर नहीं आया हुआ समझ में तो फिर आपको प्रॉब्लम आ सकती है। पहले क्वेश्चन को आ, समझिएगा, फिर उसके बाद उसका मेथड आपको आसानी से क्लियर हो जाएगा। तो फोर्स क्वेश्चन में ही कह रहा है कि किस पर, on Q one minus Q one, minus Q one कहाँ है, ये है, ध्यान से देखिएगा, माइनस क्यू वन ये है, और ये कह रहा है the X component of the force, हमें फोर्स का एक्स कंपोनेंट चाहिए। तो एक्स कंपोनेंट किधर की तरफ होगा, तो ये जो फोर्स लग रहा है पहले तो हमें देखना पड़ेगा कि फोर्स किस डायरेक्शन में लग रहा है। तो ये माइनस क्यू थ्री है, तो माइनस क्यू थ्री इसको किधर की ओर धकेलेगा, इधर की तरफ। ये माइनस क्यू टू है तो माइनस क्यू टू इसको किधर की तरफ धकेलेगा, इधर की तरफ। तो एक्स कंपोनेंट इसका हमें निकालना है, तो एक्स कंपोनेंट कितना हो जाएगा ये बताना है, ठीक है। चलिए देखते हैं इसको कैसे सॉल्व करेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पे लिखेंगे force on minus Q one along X axis. X axis के अलोंग जो फोर्स अप्लाई हो रहा है केवल हमें वही चाहिए। वैसे नेट फोर्स अगर पूछता तो अलग बात होती, लेकिन एक्स एक्सिस के अलोंग पूछ रहा है तो हमें कैसे निकालना है। देखो एक तो जो ये फोर्स लग रहा है इस पर, कौन सा, ये वाला, ये Q2 की वजह से जो फोर्स लग रहा है ये डायरेक्टली एक्स एक्सिस के अलोंग है, समझ में आ गया। तो एक्स एक्सिस के अलोंग जो Q2 force apply कर रहा है वो एक्स एक्सिस के अलोंग है, तो इसको हम क्या लिख देते हैं, F1। इन दोनों के बीच जो फोर्स लगेगा वो क्या होगा, F1 मैं कंसीडर कर लेता हूं। और एक जो फोर्स अप्लाई हो रहा है ये, इसके दो कंपोनेंट ब्रेक कर दो, ठीक है। ये वाला जो फोर्स है इधर की तरफ जा रहा है, एक ये वाला कंपोनेंट हो गया ये वाला, और एक ये वाला कंपोनेंट हो गया। तो इसको हम क्या लिखेंगे, इधर वाले को लिखेंगे एफ टू कॉस थीटा और इधर वाला हो जाएगा एफ टू साइन थीटा।
ये वाला मैंने F1 ले लिया, तो F1 जो जितना इधर अप्लाई होगा उतना ही इधर अप्लाई होगा, क्योंकि दोनों का चार्ज जो है वो उनका प्रोडक्ट सेम ही होगा ना। तो हमने देखा था कि प्रोडक्ट डिस्टेंस बराबर है, चेंज नहीं हो रही है, और चार्जेस का जो प्रोडक्ट है वो इक्वल रहेगा, ठीक है, दोनों के लिए, दोनों फोर्सेज में। तो Q1 जो फोर्स अप्लाई करेगा Q2 पर, या Q2 जो फोर्स अप्लाई करेगा Q1 पर, दोनों इक्वल होंगे, ठीक है। तो इसीलिए हम इसको क्या लिखेंगे, F1 Q2 अप्लाई कर रहा है प्लस F2 साइन थीटा, तो ये वाला फोर्स होगा, तो ये हमने यहाँ पे लिख दिया, दिख रहा होगा आपको। तो यहाँ पर जो हम यूज करेंगे वो क्या करेंगे, F1 plus F2 sine theta, ठीक है। और ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा one upon four pi epsilon naught Q one Q two, क्योंकि ये जो फोर्सेस थे, ये जो चार्जेस थे वो Q वन क्यू टू थे, तो हम यहाँ पे ले लेंगे Q one Q two upon distance कितनी है, तो यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस यहाँ पे देख लो कितनी दे रखी है, बी, तो यहाँ पे ले लेंगे बी स्क्वायर, ठीक है, plus one upon four pi epsilon naught, और दो चार्जेस ये कितने थे, ये है क्यू वन क्यू थ्री, और इनके बीच की डिस्टेंस कितनी दे रखी है, वो दे रखी है यहां से यहां तक ए, तो हम यहां पे ले लेंगे ए स्क्वायर और साइन थीटा, राइट। अब यहाँ पे इसको सॉल्व कर लो, तो सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा, देखो one upon Q one common आ रहा है, क्यू वन कॉमन ले लो, और क्या कॉमन आ रहा है, फोर पाई एप्सिलॉन नॉट, जो कॉमन आ रहा है उसको हमने कॉमन निकाल लिया, और बचेगा यहाँ पे Q two upon B square plus Q three sine theta upon A square, ठीक है, Q three sine theta upon A square. अब यहां पे हमें क्या करना है, बस इसको सॉल्व करना है। तो सॉल्व करने के लिए यहाँ पे अगर वैल्यू गिवन होती ए और बी की तो हम यहाँ पे अप्लाई कर देते, चार्जेस गिवन होता तो यहाँ पे डायरेक्ट अप्लाई कर देते। तो ये एक तरीके से फॉर्मूला मिल गया आपको, और इसमें आप वैल्यू पुट कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे ऑप्शन देखते हैं एक बार, ठीक है। हमें एक्स कंपोनेंट पूछ रहा है, तो एक्स कंपोनेंट कितना निकल के आया, वन अपॉन मतलब Q one upon four pi epsilon naught Q two upon B square plus Q three sine theta upon A square. तो एक्स कंपोनेंट कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा आपका Q two upon B square plus Q three A square sine theta. तो ये कंपोनेंट है, ठीक है, ये वाला। तो ये कौन सा ऑप्शन करेक्ट आ रहा है, किस, किस में आ रहा है ये ऑप्शन, सेकंड में ये वैल्यू लिखी हुई है, यानी कि ऑप्शन सेकंड यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। क्लियर हो गया आपको ये क्वेश्चन। उम्मीद है कि क्वेश्चन आप क्लियर करते हुए चल रहे होंगे, नोट करते हुए चल रहे होंगे, या फिर आप इसके सॉल्यूशन नोट कर रहे होंगे, ठीक है, या मेथड समझ रहे होंगे, कुछ भी आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा। जिसका आपका अगर मेथड आता है तो फिर इसको क्वेश्चन को देख लीजिएगा, इस टाइप का क्वेश्चन है, और अगर नहीं आता मेथड तो फिर मेथड को आप नोट कर लीजिएगा, ठीक है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, ये कह रहे हैं कि four charges equal to minus Q are placed at the four corners of square and A साइड ए है इसकी, ठीक है। Charge Q is at its centre, charge जो स्मॉल क्यू है वो इसके सेंटर पर है। If the system is in equilibrium, अगर पूरा का पूरा सिस्टम जो है इक्विलिब्रियम में है तो हमें क्यू की वैल्यू फाइंड करनी है। तो इस टाइप के questions आपके Board एग्जाम में भी काफ़ी बार पूछे गए हैं, एनसीईआरटी में भी आपका ऐसा क्वेश्चन एक गिवन है, ठीक है। तो देखते हैं इस टाइप का क्वेश्चन कैसे सॉल्व करते हैं। बहुत ही ईजी है, मेथड आपको याद रखना है बस। तो ये हमारे पास एक क्या है, एक स्क्वायर है, ये एक स्क्वायर है जिसकी साइड हमें गिवन है ए, क्या साइड है, ए साइड है, ठीक है। इसके सेंटर पर कोई एक चार्ज रखा हुआ है क्यू, ये इसका सेंटर है, ठीक है। कॉर्नर पर अगर हम देखेंगे फोर्स जो अप्लाई हो रहा है, कॉर्नर पर four charges minus Q, minus Q, minus Q, minus Q, minus Q. तो ये जो फोर्स अप्लाई करेंगे वो कितना फोर्स अप्लाई करेंगे ये समझना है आपको, ठीक है। प्लस क्यू है, माइनस क्यू है, ये इसको अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा, जाहिर सी बात है अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा ये। ऐसे ही ये जो माइनस क्यू है ये इधर की तरफ इसको धकेलेगा, ये वाला माइनस क्यू है इसको इधर की तरफ धकेलेगा, ये वाला माइनस क्यू है इसको इधर की तरफ धकेलेगा। अब नेट फोर्स हमें निकालना है। देखो फोर्सेस तो आपने देख लिए, ये जो है इसकी वजह से है, ये वाला इसको इधर की तरफ धकेलेगा, ये वाला चार्ज जो है इसको इधर की तरफ क्या करेगा, रिपेल करेगा, और ये वाला चार्ज जो है इसको इधर की तरफ रिपेल करेगा, लेकिन ये जो सेंटर पर चार्ज है ये सबको क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा। तो अगर ये अट्रैक्ट कर रहा है इसका मतलब जो है वो ये है कि ये जो फोर्स है नेट फोर्स, इन तीनों की वजह से जो नेट फोर्स निकल के आएगा वो इसके इक्वल होना चाहिए, ठीक है। ये जो फोर्स अप्लाई कर रहा है, तो कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। इक्विलिब्रियम में तभी तो हो सकते हैं, बट अदरवाइज ये इक्विलिब्रियम में नहीं हो पाएगा। तो मैं यहाँ पर जो है पहले तो नाम लिख देता हूं इसके, ये हो गया ए, ये हो गया बी, सी एंड डी, ठीक है। अब इसको हम सॉल्व करते हैं, तो न्यू स्लाइड पे आ जाते हैं। यहां पर सबसे पहले हम निकालेंगे तो एफ, यहां पे समझिएगा बी पर जो ए की वजह से जो फोर्स लग रहा है वो हमें निकालना है। तो एफ ए बी यानी कि F on A due to B, तो ये निकालेंगे तो कितना हो जाएगा one upon four pi epsilon naught, और चार्ज जो गिवन है वो कितना है, माइनस क्यू माइनस क्यू है, तो मैं साइन के साथ में ले लेता हूँ यहाँ पे, वैसे साइन के साथ में ले ना ले कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है, लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कौन सा फोर्स कहाँ लग रहा है। तो ये हो जाएगा minus Q into minus Q upon distance कितनी है इनके बीच की, तो ये दे रखिए ए स्क्वायर, ठीक है। ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा अलोंग ए बी। ऐसे ही आप निकालेंगे force on B due to C, C की वजह से फोर्स निकालेंगे तो हो जाएगा one upon four pi epsilon naught, same यही आ जाएगा minus Q into minus Q upon A square. ये क्या है, अलोंग C B, ठीक है। तो these two forces have resultant force, तो इनका रिजल्टेंट फोर्स निकाल लेंगे, तो एफ डैश में लिख देता हूँ। एफ डैश कितना होगा, ये हो जाएगा स्क्वायर रूट ऑफ टू, क्योंकि इनके बीच का एंगल तो 90 डिग्री है, तो root two one upon four pi epsilon naught Q square upon A square. ये किसके अलोंग होगा, ये होगा अलोंग बी पी, ठीक है। और पी जो है वो ये वाली वैल्यू, ये इसके अलोंग होगा ये। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, देखो ये जो फोर्स निकल के आया बीपी के अलोंग, अब यहाँ पे क्या करेंगे, डी की वजह से फोर्स निकालेंगे, तो ये हो जाएगा एफ, डी बी, ठीक है। तो ये कितना निकल के आएगा, ये निकल के आएगा one upon four pi epsilon naught minus Q into minus Q upon कितना हो जाएगा ए रूट टू, क्योंकि ये जो साइड है वो क्या है ए रूट टू, यहाँ से यहाँ ये डायगोनल है ना, तो ए रूट टू हो जाएगा, तो ए रूट टू का होल स्क्वायर हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका along B O B P, ठीक है। अब यहाँ से निकालेंगे एफ बी ओ, तो ये हो जाएगा आपका one upon four pi epsilon naught Q Q, ठीक है। अ, इनके बीच का फोर्स देख लेते हैं एक बार, कितना होगा क्यू क्यू, और डिस्टेंस क्या है इनके बीच की, तो वो है यहाँ पे ए स्क्वायर, और ए बाई रूट टू होगा तो ए बाई रूट टू का होल स्क्वायर लिख देते चलो, ठीक है, क्लियर रहेगा, क्योंकि ये क्या था ए रूट टू था और इसका हाफ करेंगे, ये डिस्टेंस जो होगी वो क्या होगी, इसकी हाफ होगी, ए रूट टू की हाफ, तो ए बाई रूट टू मिलेगा हमें, तो ये रूट टू जो है इसका स्क्वायर होगा तो टू ऊपर चला जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका one upon four pi epsilon naught Q Q और टू इसके आगे लगा दो अपॉन में ए स्क्वायर, राइट। ये किसके अलोंग होगा, यहाँ पे लिख देंगे अलोंग बी ओ। अब क्या करना है यहाँ पे, जैसा मैंने बताया था आपको अभी कि अब हमें क्या करना है, इक्वल रखने हैं फोर्सेस, तो क्या होगा, तो for net zero force we have one upon four pi epsilon naught two Q Q upon A square is equal to root two, uh, Q square upon four pi epsilon naught A square plus one upon four pi epsilon naught Q square upon two A square. तो ये जो हमने दो फोर्सेज निकाले थे, ये वाले, ये वाला एक तो ये हो गया और इसके साथ में ये, ठीक है, ये दोनों बीपी के अलोंग में, तो ये क्या हो जाएंगे, ऐड हो जाएंगे। तो इनको ऐड करा और इसमें से क्या कर दिया, सब्सट्रैक्ट कर दिया या इसके इक्वल रख दिया, बात एक ही है, और जीरो के इक्वल आएगा ये, ठीक है। तो हमें क्या मिलेगा, ये इक्वल हो गया फोर्सेस। अब one upon four pi epsilon naught से four pi epsilon naught cancel कर दीजिएगा, कॉमन लेके, यहाँ से कॉमन लेंगे पहले, ये दोनों कैंसिल कर देते हैं, और बाकी क्यू इसमें से कॉमन आके कैंसिल हो जाएगा, ए स्क्वायर से ए स्क्वायर कैंसिल कर दो, तो बचेगा हमारे पास क्या, तो ये हो जाएगा आपका two Q is equal to root two Q plus Q by two, ठीक है। ये वैल्यू आ गई root two Q plus Q by two. इसको हम क्या लिख सकते हैं, क्यू इज इक्वल टू, इसको लिख सकते हैं root two Q upon two plus Q upon four, या फिर इसको लिखा जा सकता है क्यू अपॉन फोर, हम यहाँ से कॉमन ले लेते हैं, ये जाएगा two root two plus one. ये क्यू की वैल्यू आ गई। अब ये वैल्यू आप ऑप्शन में चेक करिएगा कि किसकी दे रखी, कहाँ पे दे रखी है, तो ये जो है वो कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, ये देखो Q by four one plus two root two, तो सेकेंड वाला ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट कह रहे हैं कि a charge Q is placed at each of the opposite corner of square, a charge Q is placed at each of the other two corners, if the net electri-, uh, electrical force on Q is zero then Q upon small q is equal to. तो अगर नेट इलेक्ट्रिकल फोर्स जो है वो जीरो है तो Q अपॉन Q की वैल्यू कितनी होगी, ठीक है। तो फिर से वही इक्विलिब्रियम वाला केस आ गया। मैं बार बार कह रहा हूँ इक्विलिब्रियम से बहुत सारे questions आते हैं, तो इसीलिए जितने भी केसेस हो सकते हैं अराइज हो सकते हैं, चाहे वो हेक्सागोनल वाला क्वेश्चन हो, चाहे वो पेंटागोनल वाला हो, स्क्वायर वाला हो, या फिर, अ, कोई भी सिमेट्रिक शेप के लिए हो, ठीक है। तो सबके लिए आप क्वेश्चन एक बार लगा के देख लीजिएगा, इक्विलिब्रियम में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट questions आते हैं। तो अगेन हमारे पास जो दे रखा है वो कह रहा है कि corners of a square, again square given है, तो हम यहाँ पे एक स्क्वायर ले लेते हैं जिसकी साइड इक्वल है। तो यहाँ पे जो चार्ज प्लेस्ड है वो क्या है, at each of opposite corner, तो क्यू एंड यहाँ पे भी क्या रखा हुआ है, क्यू रखा हुआ है, स्मॉल क्यू, और यहाँ पे भी क्या रखा हुआ है, स्मॉल क्यू रखा हुआ है, ठीक है। तो ये जो वाला, ये जो डायगोनली फोर्स लगाएगा वो लगाएगा इधर की तरफ, ये लगाएगा इधर की तरफ, ये वाला फोर्स लगाएगा इधर की तरफ, ठीक है। अब हमसे कह रहे हैं कि क्यू जो है इस तरीके से प्लेस किया गया है कि, अ, अदर टू कॉर्नर पर कि ये क्या है, पूरा का पूरा नेट फोर्स क्यू पर वो जीरो है। तो हमें इक्विलिब्रियम वाला केस अप्लाई करना है और इसको सॉल्व करना है, ठीक है। तो देखते हैं कैसे करेंगे। इजी क्वेश्चन है वैसे, अगर आपको मेथड पिछ-, पिछला वाला क्वेश्चन आपने देखा है तो आपको ये वाला भी समझ में आ जाएगा, इसमें भी कोई ज़्यादा रॉकेट साइंस नहीं है, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर जो मैंने लिया है ये फोर्स इसकी वजह से है, ठीक है। तो ये मैं लिख देता हूँ, यहाँ पे नाम लिख देता हूँ पहले। तो ये हो गया फोर्स, अ, वन, अ, इसको ले लेते हैं वन, यहाँ से ले लेते हैं टू, यहाँ से ले लेते हैं थ्री एंड फोर। तो ये चार यहाँ पे हमारे पास हैं। तो फोर्स एफ वन, ठीक है, इधर हो गया F one, force four one, आ, ये हो गया फोर थ्री, और यहाँ पे हो गया आपका this is four F four two. तो ये निकाल लेंगे यहाँ पे, इसको सॉल्व कर लेंगे तो देखो कितना मिलेगा अपने को। सो द थ्री forces acting on Q is क्या क्या है, F four one, F four two and F four three and, uh, F, ठीक है, ये तीन फोर्सेस इस पे एक्ट कर रहे हैं। तो एफ फोर टू जो है, ये वाला एफ फोर टू क्या लग रहा है, वो डायगोनली लग रहा है इस पे, तो यहाँ पे लिख देंगे F four two is equal to कितना निकल के आएगा, one upon four pi epsilon naught, ये जाएगा Q square upon two A square. Two A square क्यों आएगा, क्योंकि यहाँ पे अगर हम इसका डायगोनल चेक करेंगे तो कितना आएगा, वो आएगा ए रूट टू। ए रूट टू का स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा, टू ए स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम निकालेंगे एफ तो लिख देंगे, अ, ये क्या है, साइड ऑफ द स्क्वायर पर फोर्स लगा रहा है, यहाँ पे लिख देंगे the force due to one of charge Q small Q कितना हो जाएगा, एफ फोर वन, कुछ भी ले लो, तो दोनों की वजह से सेम ही फोर्स अप्लाई हुआ, is equal to F four three is equal to कितना हो जाएगा, one upon four pi epsilon naught, हो जाएगा Q Q upon, uh, A square, ठीक है, Q Q upon A square. अब क्या करना है, इक्विलिब्रियम में लेना है, तो ये वाला जो फोर्स होगा इन दोनों को अगर हम देखेंगे, इन दोनों का रिजल्टेंट, ठीक है, इन दोनों का जो रिजल्टेंट होगा वो हमें यहाँ पे लेना है। तो रिजल्टेंट जो निकल के आएगा एफ डैश में लिख देता हूँ या F effective is equal to ये हो जाएगा root two into one upon four pi epsilon naught Q Q upon A square, right. इन दोनों का रिजल्टेंट निकाला मैंने, ये एफ वन फोर वन है और एफ, अ, फोर थ्री, इन दोनों के बीच का 90 एंगल बन रहा है, तो root two one upon four pi epsilon naught Q Q upon A square, ये वैल्यू निकल के आएगी। अब क्योंकि ये इक्विलिब्रियम में है तो इक्विलिब्रियम वाले केस में जो ये एफ इफेक्टिव हमने निकाला है वो इक्वल होना चाहिए किसके, जो अभी हमने निकाला था, अ, दूसरा वाला फोर्स एफ क्या था, एफ फोर टू, ठीक है, इन दोनों का सम जो है वो किसके इक्वल होना चाहिए, जीरो के इक्वल होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ से अपने को मिल जाएगा एफ इफेक्टिव या F four two is equal to minus of F effective, तो ये वैल्यू आ जाएगी, अ, one upon four pi epsilon naught Q square upon, uh, two A square, और इसकी वैल्यू कितनी होगी, minus root two into one upon four pi epsilon naught Q Q upon, uh, A square, जो कैंसिल हो रहा है उसको कैंसिल कर देंगे, ए स्क्वायर से ए स्क्वायर कैंसिल, एक क्यू से एक क्यू कैंसिल हो गया, फोर पाई एप्सिलॉन नॉट से फोर पाई एप्सिलॉन नॉट कैंसिल हो गया, तो अपने पास आ जाएगा Q upon Q is equal to minus का टू रूट टू, ठीक है। तो ये इसका रेशियो आ गया। ऑप्शन चेक कर लीजिए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा इसमें।
तो ऑप्शन जो है कितना आ रहा था, माइनस टू रूट टू, तो ऑप्शन पहला वाला यहाँ पे करेक्ट है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन। तो क्वेश्चन नंबर नाइन है ये, कह रहे हैं कि two charges each equal to minus Q are kept at x is equal to minus a and x is equal to a on the x axis. A particle of mass m and charge, uh, q naught is equal to q by 2 is placed at the origin. If charge q naught is given a small displacement y is so less than a along the y axis, the net force acting on the particle is proportional to. तो नेट फोर्स कितना एक्ट करेगा इस पार्टिकल पर और किसके प्रोपोर्शनल होगा ये हमें बताना है। तो ये भी बहुत, अ, देखो, अ, इस टाइप का क्वेश्चन जो है वो बहुत, अ, आपको या तो board में मिलेगा तो फिर बहुत, अ, लॉन्ग क्वेश्चन में मिलेगा, ज़्यादा मार्क्स का होगा, और, अ, entrance exam में बहुत बार ये पूछा जाता है, ठीक है, खासतौर से IIT JEE के एग्जाम में तो देखो ये 2013 में ही आया हुआ है। तो IIT JEE के एग्जाम में इस टाइप का ये वाला क्वेश्चन तो नहीं आएगा आप, तो इस टाइप का क्वेश्चन आपको जरूर मिल जाएगा। रिपीट भी हो जाते हैं वैसे क्वेश्चन, लेकिन, अ, वैल्यूज चेंज करके आपको ये जरूर मिल, मिल सकते हैं क्वेश्चन, ठीक है। देखते हैं ऐसा क्वेश्चन सॉल्व अगर आपको करना है तो हम कैसे करेंगे, ठीक है। तो आते हैं इसके सॉल्यूशन पे। सबसे पहले जो बात कर रहा है इस क्वेश्चन को समझ लीजिएगा। मैंने बताया कि क्वेश्चन को पहले समझते हैं, क्वेश्चन को पढ़ने के बाद ये देखना है कि गिवन क्या क्या है और उसके बाद कौन सा फॉर्मूला अप्लाई होगा। तो गिवन क्या क्या है वो हम देख लेते हैं एक बार। तो दो चार्जेस हैं, दोनों के दोनों इक्वल हैं, क्यू, क्यू इन पर चार्ज है। डिस्टेंस इसकी दे रखी है कि minus A and plus A रखे हुए हैं एक्स एक्सिस पर, ओरिजिन से ही डिस्टेंस दे रखी है। एक पार्टिकल है जिसका मास है एम और चार्ज दे रखा है क्यू बाई टू, इसको ओरिजिन पर रख दिया। और अगर एक चार्ज जो if charge Q naught is given a small displacement y is equal to, y so less than a along the y axis, तो चार्ज जो है ये क्यू बहुत ही कम डिस्टेंस पर रखा हुआ है वाई एक्सिस के अलोंग। तो ये बताना है कि जो नेट फोर्स होगा वो किसके प्रोपोर्शनल होगा, ठीक है, बस ये क्वेश्चन है। तो इसको पहले डायग्राम से समझते हैं। यहाँ पे मैं आपको समझा देता हूँ। देखो ये है अपने पास एक चार्ज क्यू और दूसरा चार्ज यहाँ पे रखा हुआ है क्यू, दोनों इक्वल चार्जेस दे रखे थे। यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस आपको दे रखी है, देखो ये ओरिजिन है तो यहाँ पे ए है, यहाँ पे ए है, टोटल डिस्टेंस कितनी हो गई, टू ए हो गई, ठीक है। वाई एक्सिस पर यहाँ पर एक बहुत ही कम डिस्टेंस है, वाई की वैल्यू बहुत कम है। यहाँ पर एक चार्ज रख दिया इनने क्यू बाई टू, ठीक है, और ये फोर्स अप्लाई करेगा या इस पर फोर्स अप्लाई होगा इन चार्जेस की वजह से, तो कहाँ होगा, तो अंडरस्टूड है कि यार ये फोर्स जो अप्लाई होगा वो इधर की तरफ होगा इसकी वजह से, क्योंकि दोनों प्लस चार्जेस है, और इधर की तरफ होगा इस वाले चार्ज की वजह से, ठीक है। नेट फोर्स जो होगा वो किधर होगा, देखो ये राइट। तो अब ये क्या है एक, इसको अगर हम समझे तो ये ए है, यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस, और ये वाई दे रखी है, बहुत छोटी है डिस्टेंस। तो इसको हम समझते हैं करेंगे कैसे। तो हम यहाँ पे क्वेश्चन के अकॉर्डिंग अगर ले लें तो from the above the net force, net force will be कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा F net is equal to, देखो ये अगर फोर्स एफ अप्लाई कर रहा है तो फोर्स इक्वल होंगे क्योंकि चार्जेस इक्वल है, डिस्टेंस दोनों की सेम है, इस पर भी एफ अप्लाई होगा, तो ये हो जाएगा आपका टू एफ कॉस थीटा, ठीक है। ये वाला हो जाएगा एफ कॉस थीटा और ये भी फोर्स अप्लाई करेगा एफ कॉस थीटा, तो दोनों जुड़ जाएंगे तो हो जाएगा टू एफ कॉस थीटा। यहाँ पे रख दो वैल्यू, तो टू इंटू एफ की वैल्यू कितनी हो जाएगी, K Q into Q by two, और अपॉन डिस्टेंस कितनी होगी, तो ये होगी square root of A square plus Y square, ठीक है। पाइथागोरस थ्योरम से ये निकाल लेंगे A square plus Y square into cos theta. तो कॉस थीटा यहां से निकाल लो। अब यहां से ये जो थीटा गिवन है तो ये इसका जस्ट अपोजिट ये वाला एंगल, तो ये हो जाएगा परपेंड, बेस, ये वाला बेस हो जाएगा, ठीक है, वाई इस पर। तो कॉस थीटा क्या होता है, वो होता है बेस अपॉन हाइपोटेनस। तो बेस कितना हो गया इसका, y upon square root of A square plus Y square, ठीक है। यहाँ पे वैल्यू पुट कर दो, क्या मिलेगा, तो ये हो जाएगा आपका के क्यू स्क्वायर, टू से टू कैंसिल मार देते हैं यहाँ पे, ठीक है, के क्यू स्क्वायर वाई अपॉन ये जो हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका स्क्वायर आ जाएगा यहाँ पे, ठीक है, तो थ्री बाई टू पावर हो जाएगी, और ये हो गया आपका ए क्यूब, ठीक है, क्योंकि वाई की वैल्यू बहुत कम है ए से। तो क्या हो जाएगा, एफ नेट जो निकल के आएगा वो निकल के आएगा K Q square Y upon A cube, okay, तो ये वैल्यू निकल के आएगी। अब इसमें क्या करना है, यहाँ पे इस रिलेशन से हमें जो वैल्यू मिली है उससे हमें ये पता चल रहा है कि कौन सा वाला ऑप्शन करेक्ट होना चाहिए, तो ये वाला ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होना चाहिए, वाई किसके प्रोपोर्शनल है, तो यहाँ पे देख लो के कांस्टेंट है, क्यू यहाँ पे चेंज होने वाले नहीं है, ए डिस्टेंस भी चेंज नहीं हो रही है, तो वाई, ये डिस्टेंस जो है वाई पर डिपेंड, मतलब ये जो फोर्स है एफ नेट किस पर डिपेंड कर रहा है, वाई डिस्टेंस पर डिपेंड कर रहा है कि वाई जो है अगर वेरी करेगी उसके साथ में फोर्स भी क्या करेगा, वेरी करेगा। तो F net is equal to या F net is equal to इतना आया, तो F net is proportional to Y, ठीक है। कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो गया, फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है। इस लेक्चर का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। कह रहे हैं कि two point charges plus eight Q and minus two Q are located at x is equal to zero and x is equal to L respectively. The location of a point on the x axis at which the net electric field due to these two point charges is zero. तो चार ऑप्शन यहाँ पे गिवन है, इनमें से कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो सकता है ये हमें बताना है। तो इसके लिए हमें क्वेश्चन को सॉल्व करना पड़ेगा और क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए पहले समझना पड़ेगा क्या क्या गिवन है, कैसे हमें इसमें वैल्यू लेनी है।
तो दो पॉइंट चार्ज हैं, एक की वैल्यू दे रखी है प्लस एट क्यू और दूसरे की दे रखी है माइनस टू क्यू, दोनों अट्रैक्ट करेंगे। समझ में आ गया पहला। दोनों की लोकेशन भी यहाँ पे दे रखी है, are located at x is equal to zero and x is equal to L. तो मैं यहाँ पर इसके अकॉर्डिंग लेता हूँ, तो यहाँ पर ये मैंने ले लिया x is equal to zero जहाँ पर रखा हुआ है एट क्यू, और यहाँ पर, अ, जो डिस्टेंस है एल डिस्टेंस, यहाँ पर रखा हुआ है माइनस टू क्यू, ठीक है। The location of the point on the x axis at which the net electric field due to these two point charges is zero. तो वो डिस्टेंस हमें बतानी है जहाँ पर नेट electric field जो है इन चार्जेस की वजह से जीरो। सपोज यहाँ पर जीरो है इस पॉइंट पर, इसको मैं बी मान लेता हूँ, तो ये हो गया ई वन और ये हो गया ई टू। देखो, अ, electric field की जो डायरेक्शन होती है वो पॉजिटिव से नेगेटिव होती है, ये आपको ध्यान रखना है बस। तो पॉजिटिव टू नेगेटिव अगर लेंगे तो जो प्लस एट क्यू है उसकी वजह से ई वन मिलेगा हमें इस डायरेक्शन में, और जो माइनस, अ, टू क्यू है इसकी वजह से ई टू मिलेगा इस डायरेक्शन में। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं ई वन और ई टू दोनों ही इक्वल होंगे, क्योंकि ये जीरो की बात कर रहा है भाई, तो अगर ये जीरो की बात कर रहा है तो ये दोनों क्या होने चाहिए, इक्वल होने चाहिए। ओके, तो यहाँ पे ले लो one upon four pi epsilon naught, formula याद होगा आपको electric field निकालते कैसे, एट क्यू अपॉन डिस्टेंस क्या है यहाँ से, यहाँ से मैं सपोज कुछ ले लेता हूँ, ये एक्स डिस्टेंस है, यहाँ से हो जाएगा L plus X whole square is equal to E two की वैल्यू कितनी होगी, one upon four pi epsilon naught, ये हो जाएगा टू क्यू अपॉन डिस्टेंस कितनी है x square, four pi epsilon naught, four pi epsilon naught cancel मार दो, क्यू से क्यू कैंसिल मार दो, और दो दूनी चार, दो चौको आठ होता है, ये भी कैंसिल कर देते हैं। तो अपने पास, अपने पास जो बचेगा उसको हम ले लेते हैं। क्या बच रहा है हमारे पास, ये बच रहा है, अ, this is, uh, four upon L plus X का whole square is equal to one upon x square, ठीक है। तो क्या मैं लिख सकता हूँ, L upon x whole square upon x square is equal to four, या फिर मैं लिख सकता हूँ L plus X upon x is equal to कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा टू। ओके, या फिर मैं इसको इस तरीके से भी लिख सकता हूँ L plus X is equal to two X, या हम लिख सकते हैं x is equal to L. तो एल और एक्स की वैल्यू जो है, जो है वो क्या है, सेम है। यानी कि यहाँ से अगर मैं बात करूँ, अ, ओरिजिन से, इस ओरिजिन से टू एल डिस्टेंस पर, ये भी कितनी निकल के आई है एल, तो टू एल डिस्टेंस पर जो electric field होगा वो कितना होगा, जीरो होगा। तो मुझे लगता है कि आपको आंसर इसका मिल गया होगा, कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, पहला वाला, ठीक है। टू एल डिस्टेंस पर electric field कितना है, जीरो है, ठीक। तो इस टाइप के questions और भी करेंगे हम, अ, इस चैप्टर से रिलेटेड। तो, अ, बाकी के जो questions है मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में कराऊँगा, बाकी के टेन questions.
और फिर हम कैपेसिटेंस के भी questions करेंगे, क्योंकि क्वेश्चन ही हमारी practice करवाते हैं और इसीलिए मैंने इसका नाम भी रखा है practice questions, ठीक है। तो जितनी ज़्यादा practice करेंगे उतना ही ज़्यादा टॉपिक हमारा और क्लियर होगा। तो उम्मीद है कि आप questions को समझ रहे होंगे, बारीकियां उसकी समझ रहे होंगे, कैसे सॉल्व करना है, क्योंकि बहुत सारी शिकायतें ये होती हैं कि सर हमें थ्योरी आती है लेकिन क्वेश्चन पर उसे कैसे अप्लाई करना है, फॉर्मूला हमें पता है कैसे अप्लाई करना है, ये नहीं पता होता। बस यही मैं शिकायत आपकी दूर करने जा रहा हूँ या दूर करने की कोशिश कर रहा हूँ। बस आपको practice करनी है, अपनी तरफ से अपना बेस्ट देना है, तो आप सारे ही क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिएगा। Thank you.